गुट मॉनिंग दोस्तों मैं उज्वल और आप सभी का वेलकम करता हूं आपके अपने यूटूब चैनल नेचल लब पर आज की वीडियो है वह बहुत जाद इंट्रेस्टिंग होने वाली है मैं डिसकस करने वाला हूँ एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग टॉपिक और यह टॉपिक है जो आपने टाइटल में पढ़न दिया हुए कि कोई विनर्सी वाला नहीं चाहेगा आप यह तीन बाते जाने और यह तीन बात कौन सी है मैं आपको बता रहा हूं तो सबसे पहले तो जो फर्स्ट मैंने पॉइंट सेलेक्ट किया है जो आपको बताने के लिए वो है आजकर जो ट्रेंडिंग में चल रहा है वो सबसे ज़्यादा आपके लिए प्रॉब्लम कर रहा है क्योंकि इसमें आप सबसे ज़्यादा प्लांट को कोस्ली खरी लेते हैं जो कीमत नहीं हो होती है उससे ज्यादा देखिया आते हैं और आपकर किया जा रहा है और हर प्लांट को वास्तु सास्त्र से जोड़ा जारा है तो उसकी सेल बढ़ाने के लिए और उसे एक तरीके से उठाने के लिए उस्पी करने को तयार है नर्सरी यो नर्स और जो बड़ी-बड़ी नर एक अच्छे organization research station को उसमें verified certificate बना देते हैं कि ये वहाँ से verified है ऐसा-ईसा इस पर research हुआ था तो उस पे आप plant खरीद लेते हैं जो भी वो कीमत बताई जाती है तो इस टाम जो trending में चला है plant वो है लक्षमी कमल जिसका original name है एचिवेरिया black serum तो ये जो black एचिवेरिया होता है black color का इसको लक्षमी कमल कैसे कहने लगें क्योंकि ये आपको एक कमल के फूल की तरह लगेगा lotus flower की तरह तो उस पे लोगों ने कह दिया ये लक्षमी जी का कमल की तरह होता है और लक्षमी जी आपके घर में आएंगे अगर आप इसे घर में रखेंगे तो नॉर्मली एक सेक्वलेंट होता है और आप 50 से लेके 100 रुपए तक में आप इसे मार्केट से ले सकते थे पर आप उसकी कीमत हो गई है 700 से 800 रुपए छोटे से सेक्वलेंट की ओफिस में किसी भी बिजनिस क्लास रूम में या फिर कहीं भी लॉंज में कहीं भी बेटिंग रूम्स में आप देख सकते हैं ऐसे प्लांट को लक्षमी कमल जैसे कहते हैं तो इस ट्रेंडिंग में चलता है नॉर्मली सेक्वलेंट है मैं आपको बता दूँ और कोई भी न तरीके से आपको बता दूं कि कोई भी बिजनिस को फेक तरीके करना चाहिए यह जाते दिնकार नहीं होता है अगर आप कि साथ करते हैं कोई बिजनिस दूसरा टॉपिक यह है कि फड्लाइजर जो फड्लाइजर आप देते हैं प्लांट में वो कैसा दे रहा है कोई नर्सरी वाला या फिर क्या दे रहा है आपको कुछ नहीं पता उसने कह दिया यह प्लांट बूस्टर है फ्लॉब्रिंग बूस्टर है तो आप लेके आया आप आपको नहीं चाहेगा कि आपका प्लांट ज्यादा दिन तक रहे आपका फड्लाइजर ज्यादा दिन तक चलता रहे आप पूछेंगे फड्लाइजर कितना देना तो हो कहेंगा हर दिन थोड़ा एक चमज डालते रही है और आपको उसमें छोटा पैकेट दिया है 250 ग्रैम और आप जो फड्लाइजर ला रहे हैं वो सही है भी या नहीं ये भी आपको नहीं पता क्योंकि जातर फड्लाइजर जो होते हैं अगर आप औरगनिक ले रहे हैं तो काउटंग मैनियोर लेना चाहिए पर वो लोग देते हैं कूडा कचला मिट्टी और गोबर मिक्स करके जल्दी से डीकंपोस हो जाए और उसमें मिला देते हैं थोड़ा बहुत कोईला जिससे फंगस नाय थोड़ा बहुत अच्छा लगे आपको देखने में तो वो मैनियोर बन जाता है और उसे भी एंड्रिच मैनियोर और जन्ने क्या-क्या नाम देके बेज देते हैं वर्मी ब्रमी कंपोस्ट वो उसको खाते रहते हैं और उससे तयार करते हैं वर्मी कंपोस्ट में अपने वेस्ट से तो वो बहुत ही यूसफुल होती है उसमें बहुत से मिनरल सब कुछ होता है सप्लिमेंट्स पर जयाता नर्सरी ओनर्स होते हैं वो क्या गड़ते हैं कि काउड आप उन्होंने मिलाया थोड़ा बहुत सेंड मिला दी बालू और उसे तयार करके सुखा के आपको सेल कर दिया तो वह बिल्कुल भी फायदे मन नहीं होता है और आप जब भी आपने प्लांट में डालते हैं ज्यादा अमोनिया की बज़े से आपका प्लांट पूरा खराब ह जाता है डी कंपोज़ होने लगती है उसकी रूट सर जाती है नीचे से तो यह से कि नहीं पता चलने देगा की आप कौन से ब्लांट ले रहे हैं और कौन सी क्वालिटी ले सबसे पहले टॉपिक प्रेक्श किया था कि आपको फेक नेम से एग्जोटिक बढ़े रहा है ओधि प्रम की तो आपको उसी को पकड़ा देगा विर को इसी वराइटी जैसे आपने देखा यूटूब पे कि जाद लोग पास एडेनियम्स हैं और एडेनियम्स कोशली आते हैं तो आपने नर्सरी से जाके कहा नर्सरी में से कि मुझे आप एडेनियम्स मंगा के दीजिए उसने का कि हाँ एबलेविल है आप ले सकते हैं पर पोबेसम आती है जिसे आप जातर लोग जानते होगे और दूसरी वराइटी है अरबकम तीसरी है थाई सोको और इनके अंदर भी बहुत सी वराइटी है जिनके नाम कम से कम 20-25 होगे स्वाजकम नोवा तंजानिया और नोवा तंजानिया हाइब्रिट भी बना दिए कि रह correspondAl आपको पता नहीं है क्यों सबस्वेट रहा है और मैं बता दू कि जाड़ा दिन नहीं चलता है विस्वेोब्मर्ण से देख रहे होगे आप यह सब करते हैं तो ना करिए आपको अगर कोई सपोर्ट चाहिए तो मैं अपने चानल के थ्रूँ आपके सपोर्ट कर सकता हूँ पर किसी भी को भी ऐसे पागल मत बनाईए क्योंकि वो गार्डिंग छोड़ दे क्योंकि यह आजकल ट्रेंडिंग में चल लाए गार्डिंग क्योंकि इतना पॉल अगर अपनी टैरेस पे लगाया और टैरेस पूरी भर गई प्लांट से तो आप लगाएंगे वर्डिकल गार्डिंग में मतलब दिवारों पे भी बॉटल से आप लगा सकते हैं फिर उसके बाद में आती हाइंगिं बास्केट से भी बहुत अच्छा डेकॉरेशन होता है तो ऐसे करके आप अपने गर में लगाएंगे, तो फिर लगाते ही चले जाएंगे, तो इसलिए अगर आप एक बार आपको लगेगा कि प्लांट लेने जाता हूं और वो बुझे ठग लेता है, तो दुवारा आप उसके नहीं जाएंगे, और इससे आप लोगों को नुक्सा प्लीज इसको लाइक कर दीजेगा, वीडियो को शेर कीजेगा और बताइएगा कि कैसी लगी आपको वीडियो